पूरे देश में शारुक खान की आने वाली फिल्म पठान का विरोध हो रहा है जगा जगा पर बहिश्कार किया जा रहा है इसी भी शारुक खान और देपिका पादुकोंड का पी आर भी आक्टिव हो गया और बचाव कर रहा है मीडिया और सोशल मीडिया के जरीए लेकिन भाहिश्कार थमने का नाम नहीं ले रहा दिपिका शारुक फीफा भी पहुँचे थे फिल्म को प्रमोट करने के लिए और उन तस्वीरों को दिखा कर देश के लिए गौरफ की बात है ऐसा प्रचार उनके पी आर के द्वारा किया गया मतलब साफ है बॉयकॉट गैंग और बॉलिवुड गैंग के बीच जम कर बयानबाजी और पोस्टर ट्विटर वार चल रही है अब इसी बीच एक वीडियो सोशल मीडिया पर चर्चा का विश्य बन गया इस वीडियो में एक व्यक्ती भगवा पहन माथे पर चंदन लगा कर रत पर सवार होकर बहिश्कार का एलान करता नजर आ रहा है जी हाँ बिल्कुल फिल्मी अंदाज में रत पर पठान के बहिश्कार का पोस्टर लगा हुआ है जिसके पीछे भगवा जंडा लहरा रहा है और ये व्यक्ती रत पर सवार होकर शारुक और दिपिका के फिल्म का बहिश्कार कर रहा है आप भी सुनिए तो आपने सुना ये भगवा धारी कैसे फिल्म का बहिश्कार कर रहा है पीछे बहिश्कार का जो पोस्टर लगा है उस पर अगर गौर करेंगे तो साफ दिखेगा कि लिखा हुआ है हे पार्थ इस बहिश्कार रथ को पठान की तरफ ले चलो अब ये विडियो इंटरनेट पर चाया हुआ है कंगना रनावत के फैन पेज ने इसे अपलोड करते हुए लिखा है कि ये सनातनी कौन है जो माईक लेकर पूरे शहर में अकेले ही शारुक खान के पठान मुवी क बहिश्कार का बिगुल बजा रहा है गर्व है ऐसे सनातनी पर वह इस वीडियो को देखते हुए एक यूजर ने ग्यांग सव वसेपूर का एक सीन पोस्ट करते हुए लिखा कि सेम ऐस मनोज बाजपई इसके बाद एक यूजर ने लिखा कि हमने कभी एक देशभक्ती गी स्तरके हो चुके हैं वह एक यूजर ने लिखा कि हिंदुस्तान में रहना है तो भगवे का आधर करना होगा सच्चे हिंदुस्तानी हो तो गेर्वा का मान रखना होगा भारतवासियों के लिए बहुत ही पवित्र रंग है गेर्वा यूही नहीं साधु संतों महात्माओं पावन आत्माओं का पहनावा है गेर्वा तभी आज बड़ी शान से विश्व के अंबर में लहरा रहा है ये रंग गेर्वा